कार्तिक मास के सुकल पक्ष की एकादसी को देव थान या देव उटनी एकादसी कहते हैं इस दिन भगवान स्री हरी विष्णू चार माह की योग निद्रा के बाद जाकते हैं और जिसके बाद से तमाम मांगली कारे सुरू हो जाएंगे देवत्थान एकादसी के दिन कुछ विसेज प्रियोग करने से धन दौलत बढ़ता है खुसिया आती है और जीवर में सुवमंगल कारे होने लगते हैं तो इस दिन तुलसी बिभा का भी आयोजन होता है माननेता है कि देव उठनी एकादसी के दिन कुछ विसेज उपाय करके मनोवांचित फलों की प्राप्ति की जा सकती है तो कार्तिक सुकल पक्ष की एकादसी को देवत्थान एकादसी या देव उठनी एकादसी कहते हैं इस दिन से 4 महने से रुके वे सभी मागली कारे फिर से शुरू हो जाते हैं और इस बार यह एकादसी मनाई जाएगी माननेता है कि इस एकादसी पर भगवान विश्नु अपनी चार महिने की जो योग निद्रा है उससे जागते हैं और इस दिन तुलसी बिवा का आयोजन भी होता है क्योंकि देव उठनी एकादसी के दिन जब स्रीहरी जगेंगे तो सभी इक्छाओं की पूर्ती करेंगे अगर आप भगवान विश्नु को केसर मिलेवे दूद से अभिसे करें तो सभी मनो कामनाय पुर्ण होती है धन बढ़ता है और एकादसी के दिन भगवान विश्नु को अगर सफेद मिठाई या खीर का भोग लगाएं उसमें तुलसी के पत्ते डाल कर तो आपकी पूजा संपूर्ण होती है अगर इस दिन आपको संतान नहीं है आप चाहते हैं संतान की प्राप्ति करना तो आप भगवान स्री हरी की अराधना कर उनको दूद में केसर डाल कर उनकी अभिसेख करें और फिर जितना ज़्यादा हो संतान गोपाल मंद्र का जब करें तो संतान की प्राप्ति अतिसिग भगवान को नारियल और बादाम बिसेश तोर पर प्री है इसलिए अगर आप भगवान को एक पानी वाला नारियल और थोड़े से बादाम अरपित कर दे तो आपकी जो भी मनो कामना है वो पुर्ण हो जाती है आपके अधुरे कारे पुरे हो जाते हैं अगर आप चाहते हैं कि उनकी विसेश क्रिपाब मिलती रहे तो वैसे आपको तो पता है किसी भी एक आदसी के दिन चावल नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसे ब्रत में वर्जित माना जाता है वैसे तो जो ब्रत नहीं रखते हैं वो भी चावल नहीं खाएंगे और बैंगन भी नहीं अब भूल से आप अगर चावल खा लेते हैं तो दूआदसी तिथी को जरूर चावल खाईए ऐसा करने से ब्रत का फ़ल आपको मिलता है तो आज क्योंकि बात कर रहे हैं कामिका एकादसी के ब्रत में लहसन प्याज और मसूर की दाल भी नहीं खानी है क्योंकि इन् विश्नू पास्मरण करते रहें अगर संभभ हो तो रात में जागरण कर सकते हैं लेकिन कथा जरूर सुनियेगा और कामिका एकादसी ब्रत की शुरुत की 10 मीं तिति से होती जो 12 तिति तक चलती है ऐसे में आप 3 निन का पालन करते हैं तो ब्रत का पूरा फ़ल मिलता है ल इस दिन तुल्सी भी नहीं खाना चाहिए। भखवान स्री हरी का मंत्र जितना जाद हो उतना जादा जब करें भागे को बल मिलेगा। और भगवान स्री हरी जो एकादसी ती थी के दिन पांच सुपाड़ी लॉंग नारियल पीले रंग की मिठाई उनको जरूर और पित करें। देखे एकादसी की कथा भगवान स्री किष्ण ने धर्मराज युदिश्टीर को सुनाई थी और इसके पहले मुनी वसिष्ट ने राजा दिलिप को सुनाई थी जिसे सुनकर उन्हें पापों से मुक्ती मिली थी और मोक्ष की प्राप्ती वी थी। लेकिन इस दिन पूजा पाट कैसे करेंगे। इसके पहले जानिए कि सुबह सुबह उटकर पूरे घर की सफाई करके घर के मुक्षे दरवाजे पर आम के पत्तों का या सोख के पत्तों का बंदनवार जिसको हम तोरन कहते हैं लगाईए। इसके बाद आप भगवान सरीहरी की पूजा करने के निमित्त पूजास्थान की सापसफाई करें। लेकिन उसके पहले भगवान सुरी को एक लोटा जल में चुटकी हल्दी डाल कर अर्पित कर दें। और पिर भगवान सरीहरी की पूजा आप कीजिएगा। चुकि एकादसी तिथी के दिन बहुत ही खास सुवसयोग में योग बन कर आया है तो ऐसे में इस दिन सरवार सिद्धी योग भी है और इस ब्रत में सरवार सिद्धी योग का होना बहुत ही दुरलफल देता है तो इस एकादसी से जीवन की समस्त परेसानियों से आप बाहर आ सकते हैं एकादसी तिथी पर पीपल के पेड़ में जल अर्पित करने से इस दिन चुकि पीपल के पेड़ पर भगवान स्री हरी विश्नु मालक्षमी का निवास होता है तो आप एक लोटा जल में थोरी सी कुंडली में पित्री दोस हो अब पित्री दोस आपको पता नहीं है लेकिन लक्षन से जान सकते हैं जैसे कि घर में बरकत नहीं होना अच्छा नहीं लगना सुना पन लगना संतान की प्राप्ती नहीं होना बंस ब्रदी नहीं होना या पिर नौकवी रोजगार में परेसा कर सकते हैं इससे पित्री देव प्रसंद होते हैं और जीवन की समस्त परिसानियों से आपको बाहर निकाल लेते हैं तो इस तरह से इस एकादसी तिथी के दिन सुब से योग में आप भगवान विश्णु मालक्षमी के साथ पित्री देवों को भी प्रसंद कर पाएंगे अब मौली धागे की बाती होगी एक लॉंग रख दीजिएगा और पूजा कीजिए लॉंग आप चाहें तो बाती के बगल में भी रख सकते हैं ताकि लॉंग जले तो इसकी कुजबू से घर का वाताबरन सकात्मक हो जाए आप अगर चाहें तो घीमे भी रख सकते हैं खल्दी से कलर करके या कुमकुम से कलर करके ही अरपित कीजेगा भगवान स्री हरी के माथे पर संभब हो तो मंजरी तुलसी की या तुलसी के दो पत्ते जरूर सजा दे वो बहुत परसंद होते हैं आप कुछ नहीं भी करते हैं सिर्फ तुलसी की मंजरी या दो पत्ते के जल में एक दो बुंद ज्यादा नहीं एक दो बुंद दूद एक चुटकी हल्दी थोड़ी सी मीठी बस्तू ज्यादा नहीं देना है एक दम थोड़ा सा और तुलसी के पेड़ में आप अर्पित कर दे इसके बाद वहां पर आप ओम नमो भगवते वासु देवाय का अचले बार एक आदसी में आप कभी भी पहले भी कर चुके हैं आप तो उस सिक्वे को संभाल के रखे होंगे उसी सिक्वे को फिर से अर्पित कर दे और फिर से उठा कर बाद में संभाल कर रख लें यह सिक्का बीच-बीच में रिचार्ज करते रहिएगा तो जीवन की होगी तो यह चोटे से परियोग हैं लेकिन आज हम आपको एक खास परियोग बताएंगे चुकि बहुत ही सुब और दुरलब संयों के साथ यह एका दसी आई है इसलिए सिबलिंग पर दूद जरूर और पित करें अगर कोई विसेस मनुकाम ना है तो दूद में मिस्री डा भी नहीं होगी बैपार भी बढ़ेगा और घर भी आपका खूब तरक्की करेगा घर के लोग फलेंगे फूलेंगे इस एक आदसी को आप मनाएंगे तो पीपल के पेड़ की जड में मीचा जल अर्पित करना है यानि एक लोटा जल में थोरी सी मिस्री डाल कर अर्पित कर कि और एक दिया सरसों के तेल का जरूर जला या आप चाहें तो सिलि के तेल का भी जला सकते हैं संबभ ठोट पवित्र नदी सरोबर में नहाए या फिर अपने ही घर में आप नहाने के पानी में तूल्सी के पत्ते या गंगा जल डाल करना है अब भगवान स्रीहरी के साथ मालक्षमी की पूजा होगी हर आर्थिक समस्याओं से मुक्ति मिलेगी इस दिन धनिया का विसेश प्रियू किया जाता है धनिया जो धन की देवी मालक्षमी को अतीप्री है थोड़ा सा धनिया अपने घर के पूजास्थान पर पूरब दिसां में मिट्टी के पातर में रख दीजेगा अगर आपने दीपावली पर धनिये का पौधा बोलिया है तो अच्छी बात नहीं तो इस एकादसी की रात एक मिट्टी के बरतन में आप दिया ले लीजेगा नया वालक्षमी का थोड़ा सा धनिया और उसमें पानी डालकर रख दे अगले दिन यारी की द्वा आईएगा बरकत होगी ये पेड़ बताएगा कि आपके घर में कितना सुमंगल कारे होंगे अगर जीवन में धन की मुस्किल बहुत परेसान करे तब बिलो पत्र के पेड़ के नीचे दो मुखा दीपक जला दीजेगा साम में घी का दिया होगा दीपक में एक चावल का दा आपका स्वास्त की समस्या है जो भी है आपके घर परिवार में तकलीफ बोलिए जरूर बोलिए क्योंकि बोलने से ही दुख कम होता है तो वहां पर बोलिए ये दिया जला दें और कुछ दिनों तक लगातार प्रयोग करें जीवन की तमाम मुस्किलों से आसानी से बाहर आ क्यामेंट में हरहर महादेब चरू लिखे है धन्यवाद फिर मिलेंगे